Hello everyone, welcome to JK Civil Services. So आज हम पढ़ेंगे कि अगस्त मंथ में जो जो करंट इवेंट्स हुए हैं, जो जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हुए हैं, वो सारी की सारी मैं इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करूंगी। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस के अलावा जो भी चीज़ें मुझे इंपॉर्टेंट लगेंगी कि ये JKSSB के एग्ज़ाम में आ सकती हैं, मैं उन सारी चीज़ों को डिस्कस करूंगी। तो एक काम करें, अपने साथ पेन और नोटबुक ले लें ताकि आप इंपॉर्टेंट चीज़ों को नोट डाउन कर लें जो यहाँ पे नहीं लिखी गई हैं। हर एक चीज़ को पढ़ाया जाएगा, तो वीडियो शुरू से लेके एंड तक देखें, आपके लिए ये वीडियो बहुत हेल्पफुल रहेगी। और एक बात, ये जो पीडीएफ है ये आपको ऐप में मिल जाएगी और ऐप का जो लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। JKPSI का पूरा सिलेबस पढ़ाया गया है, VLW का पूरा कोर्स है, FAA का पूरा कोर्स आपको JK Civil Services की ऐप में मिल जाएगा। वहाँ से जाके ये सारा का सारा सिलेबस पढ़ें और अच्छे से तैयार करें, क्योंकि एग्ज़ाम जो है वो आने वाला है, कुछ ही टाइम रह गया आपके पास, बहुत कम टाइम रह गया और यही टाइम है कि आपको भी मेहनत करनी है। अच्छे से मेहनत करो और अच्छा रिजल्ट दो। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है, according to UNCTAD what is the rank of India in digital currency ownership in 2021? So ये जो क्वेश्चन है UNCTAD की बात कर रहे हैं यहाँ पे। UNCTAD जो है ना, ये आपके इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, ये उसमें पूछा गया है। ये UNCTAD की बात ये आपके सिलेबस में भी है, JKPSI के सिलेबस में ये है। UNCTAD के बारे में पूछा गया है, अलग से क्वेश्चन है और ऊपर से ये CURRENT AFFAIRS में भी आया है। तो इसका मतलब क्या है कि ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये पेपर में आ सकता है। तो इस क्वेश्चन को आप पढ़ लें। पहले तो आपको पता होना चाहिए कि UNCTAD की फुल फॉर्म क्या है। तो इसकी फुल फॉर्म है United Nation Conference of Trade and Development. United Nation Conference of Trade and Development. इसकी जो फाउंडेशन हुई है वो कब हुई है? 1964 में, 1964 में इसकी फाउंडेशन हुई है, ठीक है। और ये जो एक ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन है, ये इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, ये क्या करती है? ये प्रमोट करती है interest of developing states in world trade. India जो है वो भी एक डेवलपिंग स्टेट ही है, डेवलपिंग नेशन ही है, और इस तरीके के जो डेवलपिंग नेशंस हैं उनके इंटरेस्ट को प्रमोट करने के लिए किसमें? वर्ल्ड ट्रेड में, ठीक है, वर्ल्ड ट्रेड में प्रमोट करने के लिए किनको? डेवलपिंग नेशंस को, उसके लिए ये जो है ये ऑर्गेनाइजेशन बनाई गई है और इसमें भारत का कौन सा स्थान है, कौन सा स्थान है डिजिटल करेंसी में, डिजिटल करेंसी ऑनरशिप इन 2021 में भारत का कौन सा स्थान है? ये है पार्ट सी, इसका आंसर है सेवेंथ पोजीशन पे है इंडिया, जो कि निवेश करता है किसमें, crypto currency and virtual currency वगैरह इसमें आता है। और एक्चुअल इसका गोल क्या है, इसका गोल है मैक्सिमाइज करना है ट्रेड को, इन्वेस्टमेंट एंड डेवलपमेंट को, ठीक है। और इसमें जो अभी 2021 का जो एक सर्वे आया है उसमें फर्स्ट रैंक जो आया है वो है यूएस का। फर्स्ट रैंक में जो है वो है यूएस, फॉलोड बाय चाइना, उसके बाद चाइना, फिर हांगकांग, और इसी तरीके से सेवन्थ जो पोजीशन पे है, सेवन्थ रैंक पे है इंडिया इन डिजिटल करेंसी, ठीक है। और एक चीज़ और इसके बारे में आपको बता दूं कि इसका जो हेड क्वार्टर है वो है जेनेवा में, स्विट्ज़रलैंड में, ठीक है, जेनेवा स्विट्ज़रलैंड। तो ये आपको समझ में आ गया होगा कि U N C T A D के बारे में आपको थोड़ा बहुत नॉलेज होना चाहिए, क्योंकि ये आपके सिलेबस में भी है अलग से। और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Who among the following is author of book titled Rusty Skies and Golden Winds? ये जो बुक है Rusty Skies and Golden Winds, ये जो बुक है ये एक छोटे से लड़के ने लिखी है। इसका आंसर है पार्ट सी, सानिध्या शर्मा। इस बुक में बेसिकली है क्या पॉइंट्स हैं, इसको डॉक्टर जतिंदर सिंह ने रिलीज़ किया था जम्मू में, अंडर ब्लू रोज़ पब्लिशर के अंडर ये जो बुक है ये पब्लिश हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, agriculture minister Narendra Singh Tomar lays foundation stone of Indo Israel centre of excellence for vegetables in which city of Uttar Pradesh. So ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है, पेपर में भी आ सकता है। पहली बात तो ये है कि आपको ये पता चल गया है यहाँ से कि एग्रीकल्चर मिनिस्टर जो हैं वो उनका नाम क्या है, नरेंद्र सिंह तोमर, ठीक है। नरेंद्र सिंह तोमर जो हैं वो एग्रीकल्चर मिनिस्टर हैं, उन्होंने एक फाउंडेशन स्टोन रखा है किस किस के बीच में, इंडिया और इसराइल के बीच में। ये जो फाउंडेशन हुई थी ये थ्रू वीडियो कॉन्फ्रेंस के थ्रू हुई है। क्या नाम दिया गया है इस फाउंडेशन का, centre of excellence for vegetables, ठीक है, centre of excellence for vegetables. इस फाउंडेशन का बेसिक जो मोटिव है वो ये है कि जो वेजिटेबल्स हैं उनकी क्वालिटी बढ़ानी है, प्रोडक्टिविटी अच्छी हो और नई जो टेक्निक्स हैं, नई जो फार्मिंग टेक्निक्स हैं उसको यूज़ किया जाएगा इस, इस फाउंडेशन के अंदर। फार्मर्स को ट्रेनिंग कैंप, ट्रेनिंग कैंप भी प्रोवाइड किए जाएंगे फार्मर्स को, और यूथ को, खासकर एजुकेटेड यूथ जो है वो भी फार्मिंग की तरफ अपना कोई ना कोई योगदान दे। और इस फाउंडेशन का मेन मोटिव ये है। और ये किस सिटी में हुआ है, उत्तर प्रदेश की एक सिटी जो है, उत्तर प्रदेश स्टेट है, उत्तर प्रदेश की जो सिटी है चंदौली सिटी। चंदौली सिटी को ही क्या बोला जाता है, राइस बाउल ऑफ यूपी, ये आप याद कर लें, राइस बाउल ऑफ यूपी, ठीक है, ऑफ यूपी बोला जाता है। यहाँ पे क्लाइमेटिक कंडीशंस बहुत अच्छी हैं चंदौली की, और यहाँ पे वेजिटेबल्स वगैरह भी अच्छी उगती हैं, टमाटर और भी बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे अच्छी उगती हैं, ब्रिंजल वगैरह, ठीक है। ये हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। With which of the following the Drone Federation of India has partnered to launch the Him Drone Athon program? ये जो एक प्रोग्राम है ये लॉन्च किया गया है ड्रोन फेडरेशन ने, ड्रोन फेडरेशन ऑफ इंडिया ने किसके साथ पार्टनरशिप की है? तो उन्होंने पार्टनरशिप की है इंडियन आर्मी के साथ। इसका जो आंसर है वो पार्ट बी है, पार्ट बी इंडियन आर्मी के साथ पार्टनरशिप की है किसने? ड्रोन फेडरेशन ने, और एक नया प्रोग्राम लॉन्च किया है, वो क्या नाम है उसका? हिम ड्रोन एथॉन प्रोग्राम। ये क्वेश्चन डायरेक्टली भी आ सकता है, इनडायरेक्टली भी आ सकता है कि ड्रोन फेडरेशन ने किसके साथ पार्टनरशिप की है, इंडियन आर्मी के साथ की है, या क्वेश्चन ये आ सकता है कि ड्रोन फेडरेशन ने कौन सा नया प्रोग्राम लॉन्च किया है, तो वो है हिम ड्रोन एथॉन प्रोग्राम। ये जो ड्रोन है ये बेसिकली हेल्पफुल हैं जो फ्रंट लाइन ट्रूप्स हैं, जो हाई अल्टीट्यूड पे हैं, उनके लिए ज़्यादातर हेल्पफुल होंगे। और फर्स्ट फेज में ये ड्रोन कहाँ पे इस्तेमाल होंगे? ये, अ, आर्मी ऑपरेशंस जो कि हिमालयाज़ में होंगे, हिमालयाज़ में आर्मी ऑपरेशंस के लिए ये यूज़ किए जाएंगे, ठीक है। फर्स्ट फेज में ये यहाँ पे यूज़ किए जाएंगे। And next question is recently which government has announced to implement 100% NEP in higher education? तो ये क्वेश्चन जो है ये इम्पॉर्टेंट भी है क्योंकि, अ, जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी है वो काफ़ी देर से लॉन्च हुई है, लेकिन है लेकिन इम्प्लीमेंट 100% अभी नहीं हुई थी। लेकिन गोवा एक ऐसी स्टेट है जिसने इसको हाई, अ, एजुकेशन में इम्प्लीमेंट करने के लिए बोला गया है कि 2022-23 में इसको इम्प्लीमेंट किया जाएगा, ठीक है, 23 के बाद 2023 से इसको इम्प्लीमेंट किया जाएगा। ये गोवा ने फर्स्ट अनाउंस किया है। और यही जो, जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी है ये पहले भी इम्प्लीमेंट हो चुकी है, लेकिन प्री प्राइमरी में हुई है, ठीक है, प्री प्राइमरी में हुई है जिसको बाल वाटिका बोला जाता है। और ये कौन सी स्टेट में हुई है? उत्तराखंड में, ठीक है। प्री प्राइमरी के लिए उत्तराखंड है और हाई एजुकेशन के लिए गोवा है, ठीक है, स्टेट गोवा है, कंफ्यूज मत होना। हाई एजुकेशन होनी है ये गोवा में और उत्तराखंड में ये पहले से इम्प्लीमेंट हो चुकी है, लेकिन वो प्री प्राइमरी स्कूल्स में हुई है जिसको बाल वाटिका बोला जाता है। बाल वाटिका क्योंकि उनके अकॉर्डिंग कि छोटे बच्चों को अगर अच्छी एजुकेशन दोगे तो वो अच्छा रिजल्ट उसका मिलेगा, क्योंकि उत्तराखंड को ही, अ, क्या बोला जाता है कि हमारा यहाँ पे वो रहा, बेस रहा है एजुकेशन का, बहुत ज़्यादा अच्छे स्कॉलर्स जो हैं, पुराने स्कॉलर्स उत्तराखंड से आए हैं। तो ये इसी के बेसिक पे उन्होंने क्या बोला है कि प्री प्राइमरी एजुकेशन में हम छोटे बच्चों को पहले तैयार करेंगे।
न्यू एजुकेशन पॉलिसी के अंडर। नेक्स्ट क्वेश्चन है twelfth edition of defence expo to be held in which of the following city. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि इस बार 2022 में बिगेस्ट एवर सबसे बड़ा डिफेंस एग्जीबिशन हुआ है। 2022 में डिफेंस एग्जीबिशन सबसे बड़ा हुआ है और वो किस सिटी में हुआ है? गांधीनगर। गांधीनगर किसकी सिटी है? गुजरात की, ठीक है। और ये जो डिफेंस डिफेंस एक्सपो है ये बेसिकली इसका थीम क्या है? इसका थीम था पाथ टू प्राइड। इसका थीम था पाथ टू प्राइड। और ये एक्चुअली किसको ट्रिब्यूट दिया गया है? आत्मनिर्भर भारत को ही ट्रिब्यूट दिया गया है, जो कि रिलेटेड है महात्मा गांधी जी के साथ, क्योंकि महात्मा गांधी जी ने ही स्वदेशी मूवमेंट चलाई थी, make in India, make for the world, ये सारा कुछ इसमें है कि इसका मेन जो इनिशिएटिव है, जो इनिशिएटिव लिया गया है वो ये है कि अगले 25 साल के अंदर India will lead in defence and aerospace, India lead करेगा डिफेंस एंड एरोस्पेस में, इसका ये इनिशिएटिव है अगले 25 सालों के अंदर अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Gustavo Petro has been sworn in as the first leftist president of in of which of the following country. So ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है क्योंकि गुस्तावो पेट्रो जो हैं ये एक लेफ्टिस्ट प्रेसिडेंट बने हैं। अब लेफ्टिस्ट क्या होता है? लेफ्टिस्ट जो है, लेफ्टिस्ट एक ऐसा इंसान होता है जिसके, जिसके जो पॉलिटिकल व्यूज़ को क्या बोला जाता है? लेफ्ट विंग पॉलिटिकल व्यूज़, जिसके क्या हो? लेफ्ट विंग पॉलिटिकल व्यूज़ हों। अब लेफ्ट विंग क्या होता है? लेफ्ट विंग वो होते हैं कि जो कि सोशल इक्वालिटी में बिलीव करते हैं और अपोज करते हैं सोशल हायरार्की को, सोशल हायरार्की को अपोज करते हैं और सोशल इक्वालिटी में बिलीव करते हैं, इक्वल अपॉर्चुनिटी, इक्वल राइट्स वगैरह में। तो ये जो गुस्तावो पेट्रो हैं ये एक पॉलिटिशियन है, इकोनॉमिस्ट हैं और एक गुरिल्ला फाइटर भी रहे हैं, फॉर्मर गुरिल्ला फाइटर रहे हैं। और इन्होंने डिफीट किया रोडोल्फो सुरेज को और 2022 में ये प्रेसिडेंट बने हैं किस कंट्री के? कोलंबिया के। इसका आंसर है पार्ट ए, कोलंबिया के प्रेसिडेंट बने हैं जो कि पहले गुरिल्ला फाइटर थे और ये क्या करते हैं, इनकी आइडियोलॉजी क्या है? लेफ्टिस्ट आइडियोलॉजी है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, first flight of Akasa Air has been inaugurated between which of the following two cities in India. ये भी अभी अगस्त में ही ये लॉन्च हुई है। Akasa Air recently launched airline है। इसके जो फाउंडर हैं वो हैं विनय दुबे, ठीक है, और, और राकेश झुनझुनवाला जो हैं जिनकी अभी थोड़ी देर पहले डेथ हो गई थी, उनका भी इसमें बहुत ज़्यादा स्टेक था, ठीक है। और ये इसका जो हेड क्वार्टर है वो मुंबई में है, मुंबई में इसका हेड क्वार्टर है। और जो जो फर्स्ट इसकी फ़्लाइट गई थी वो मुंबई टू अहमदाबाद गई थी। इसका आंसर जो है वो डी पार्ट है, मुंबई टू अहमदाबाद, दो सिटीज़ के बीच में इसकी जो फर्स्ट फ्लाइट गई थी। और ये लो कॉस्ट एयरलाइन है, जो लो कॉस्ट कैरियर है, सबसे लो कॉस्ट कैरियर इसको बनाया गया है, इसको अकासा एयर को, और इसका हेडक्वार्टर मुंबई महाराष्ट्र में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Ministry of Culture has launched India की Udaan initiative in association with which of the following company. India की उड़ान जो इनिशिएटिव लिया गया है ये बेसिकली एक ट्रिब्यूट दिया गया है भारत के पचहत्तरवीं इंडिपेंडेंस की खुशी में ये ट्रिब्यूट दिया गया है किसी किसके साथ एसोसिएट करके, गूगल के साथ, क्योंकि गूगल ने भी इसमें क्या किया, कुछ गूगल में ना कुछ वो आए थे, आर्टिस्टिक इलस्ट्रेशन दी गई थी पूरे भारत की पूरी पिछली आज़ादी का, उसमें एक थोड़ा सा बताया गया था, एक वीडियोग्राफी दी गई है, आर्टिस्टिक इलस्ट्रेशन दी गई है। और गूगल आर्ट्स एंड कल्चर जो है उसने इसको एग्जीक्यूट किया था अपने गूगल के ऊपर, ठीक है, और इसकी वीडियो भी है गूगल के ऊपर, आपको मिल जाएगी अगर किसी ने देखनी होगी। तो मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर ने गूगल के साथ मिलकर एक नया प्रोजेक्ट लॉन्च किया है जिसका नाम है इंडिया की उड़ान, ठीक है। यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। एक चीज़ और है कि यहाँ पे जो मिनिस्टर हैं, जो कल्चरल मिनिस्टर हैं, minister of culture and tourism, वो हैं जी कृष्ण रेड्डी, जी कृष्ण रेड्डी। तो अगर ये नाम कभी आ जाए क्वेश्चन में तो आपको याद रहना चाहिए। ये कौन है? Minister of culture and tourism, ठीक है। ये हो गया क्वेश्चन। इसी, हाँ, एक चीज़ और, एक चीज़ और बता दूं, इसी में इंडिया की उड़ान के अंडर ही एक कॉन्टेस्ट भी दिया गया है, कॉन्टेस्ट, कॉन्टेस्ट भी दिया गया, कॉन्टेस्ट टू ट्वेंटी ट्वेंटी टू, जिसमें फर्स्ट से लेके टेंथ के बच्चे जो हैं वो पार्टिसिपेट करेंगे। और इसमें कुछ एक थीम है कि within twenty five years India will be this this this, एक कॉन्टेस्ट दिया गया और इसमें कोई जो बच्चे विन करेंगे उसको कुछ प्राइजेस भी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, who has become the first women director general of the council of scientific and industrial research. कौन सी जो फर्स्ट वुमेन है जो डायरेक्टर जनरल बनी है of council of scientific and industrial research, ये है नाला थम्बी कलसे कलसेल्वी। इसका आंसर है पार्ट ए, नाला थम्बी कलसेल्वी इनका नाम है,
जो कि फर्स्ट वुमेन बनी है director general of council of scientific and industrial research. आपको आंसर्स पता होने चाहिए और इस आप इनको जो प्रोनाउंस है वो किसी भी नाम से कर सकते हो। Who has become first Indian women to win a medal in race walk at Commonwealth Games 2022? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये फर्स्ट टाइम हुई है रेस वॉक और इसमें जो लड़की, जो वुमेन है वो उन्होंने मेडल इसमें जीता था। ये कम से कम 10 किलोमीटर की जो रेस थी, वॉक रेस थी कॉमनवेल्थ गेम्स में 2022 में। और इसमें जो लड़की जिन्होंने इसको मेडल विन किया है वो हैं।
इसका आंसर है पार्ट सी, प्रियंका गोस्वामी। ठीक है, इसका आंसर क्या है? प्रियंका गोस्वामी। आप इनको याद कर लेना, क्योंकि याद तो चलो आपको रहेंगे ही रहेंगे, लेकिन जब आपको पेपर में ये क्वेश्चंस दिखेंगे ना, अगर आपने इसको ध्यान से पढ़ा होगा तो पेपर में जैसे ये क्वेश्चंस दिखेंगे आपको अपने आप याद आ जाएगा कि प्रियंका गोस्वामी जो है उन्होंने मेडल जीता है किसमें? रेस वॉक में, इन कॉमनवेल्थ गेम्स में। Who has become the first Indian to win gold in triple jump at the Commonwealth Games? ठीक है, ये किसने जीता है? गोल्ड, हाँ एक्चुअली गोल्ड भी जीता गया है और सिल्वर भी जीता गया है, दो आए हैं, गोल्ड और सिल्वर। ठीक है, गोल्ड जो जीता है वो जीता है एल्डोज पॉल ने। इसका पार्ट बी आंसर है, जिसने गोल्ड जीता है ट्रिपल जंप में वो है एल्डोज पॉल, और सिल्वर जीता था अब्दुल्ला अबू बकर ने। ठीक है, सिल्वर जीता हुआ है अब्दुल्ला अबू बकर ने और गोल्ड जीता है एल्डोज पॉल, और ये दोनों इंडियंस हैं। ठीक है, सिल्वर और गोल्ड दोनों ने जीता है, ये दोनों इंडियंस हैं और इनका फ़र्क देख लेना, एल्डोज पॉल ने गोल्ड जीता है और अब्दुल्ला अबू बकर ने सिल्वर जीता था। Which state government has launched Panch, uh, Panch Amrit Yojana will help to achieve the goal of doubling farmers income? हाँ जी, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ये आप कर लीजिए कि इनमें से कौन सी स्टेट है जिसने पंच अमृत योजना स्टार्ट की है, किसके लिए? फार्मर्स की इनकम को डबल करने के लिए जिन्होंने स्टार्ट की है, वो कौन सी स्टेट है? किसी को इसका आंसर पता हो तो वो कमेंट बॉक्स में भी मुझे बता सकता है, लेकिन मैं तो आपको आंसर बताऊंगी। इसका आंसर जो है वो पार्ट ए है, पार्ट ए उत्तर प्रदेश, क्योंकि वहाँ पे बहुत ज़्यादा फार्म लैंड है, फार्मर्स भी बहुत ज़्यादा हैं उत्तर प्रदेश में, तो उन्हीं के लिए एक योजना लॉन्च की गई है पंच अमृत योजना, जो क्या, क्या गोल है जिसका? डबलिंग द फार्मर्स इनकम। ठीक है, फार्मर्स की इनकम को डबल करने के लिए। इस तरह से भी क्वेश्चन आ सकता है कि पंच अमृत योजना किसके रिलेटेड है, तो वो किसके रिलेटेड है? डबलिंग फार्मर्स इनकम। तो ये क्वेश्चन भी इस तरह से भी आ सकता है, डायरेक्टली भी पूछा जा सकता है, इनडायरेक्टली भी पूछा जा सकता है। और किसने किया है? उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ने। सो ये क्वेश्चन हो गया। Next is who has elected deputy president of International Chess Federation और वर्ल्ड चेस फेडरेशन। हाँ जी, जो वर्ल्ड चेस फेडरेशन है या इंटरनेशनल चेस फेडरेशन के डिप्टी प्रेसिडेंट कौन बने हैं? तो वो डिप्टी प्रेसिडेंट बने हैं विश्वनाथन आनंद। इनका नाम है विश्वनाथन आनंद। इसका आंसर आएगा पार्ट ए। ठीक है, जो कि क्या बने हैं? Deputy president of International Chess Federation. ठीक है, ये क्वेश्चन हो गया। Next is who was who has honoured with the Deepal Arangam
Dustan award by Ladakh Autonomous Hill Development Council. ये, अ, एक अवार्ड दिया जाता है, हाईएस्ट सिविलियन ऑनर है लद्दाख का जो दिया जाता है, अ, on the federation, on the foundation day of Ladakh Autonomous Hill Development Council, जिस दिन इसकी फाउंडेशन हुई थी उसी को सेलिब्रेट करते टाइम ये जो ऑनर अवार्ड है ये दिया जाता है। और इस बार ये दिया गया है दलाई लामा जो हैं, अ, लद्दाख के जो स्पिरिचुअल लीडर हैं तिब्बत के, तो उनको दिया गया है ये अवार्ड। ये सिक्स्थ अवार्ड था उन, और उनको किस चीज़ के लिए ऑनर किया जाता है? कंट्रीब्यूशन टूवर्ड्स ह्यूमैनिटी। ठीक है, दलाई लामा जी जो हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है लद्दाख के लिए, और इस बार का अवार्ड जो है हाईएस्ट ऑनर सिविलियन अवार्ड जो है वो उनको दिया गया है। India has set the target to eliminate kala azar from country by which year? तो ये क्वेश्चन आ सकता है। काला अज़र जो एक डिजीज़ है इसको एलिमिनेट करने के लिए, टोटली कंप्लीट करने के लिए इंडिया ने एक टारगेट जो है वो दिया है, तो वो कब तक कंप्लीट करेंगे? ये है पार्ट बी, इसका आंसर है 2023 तक, नेक्स्ट ईयर तक काला अज़र जो, अ, बीमारी है, जो डिजीज़ है वो ख़त्म कर दी जाएगी, एलिमिनेट कर दी जाएगी। And next question is who has named as chairman of Vodafone and Idea? Vodafone Idea, Vodafone Idea एक, अ, एसोसिएशन है वोडाफोन और आइडिया के बीच में, ठीक है, वी आई बोला जाता है इसको। और ये जो है इसके जो चेयरमैन है वो कौन बने हैं, कोई, आ, किसी को गेस हो तो वो मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकता है, लेकिन इसका जो आंसर है मैं बता रही हूँ वो है पार्ट डी, रविंदर टक्कर। इसका आंसर है Ravinder, Ravinder Takkar. Okay, next question, who has been appointed as the chief financial officer of Bharat Pay? ठीक है, भारत पे के जो चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर हैं वो कौन बने हैं, तो इसका आंसर किसी को पता है वो भी मुझे बता सकता है कमेंट बॉक्स में, लेकिन मैं आपको बता देती हूँ। इसमें क्या हुआ था कि, अ, भारत पे जो है ये अलग एक ऐप है, जैसे पेटीएम है, पेटीएम के तो बने हैं निकुल जैन, नकुल जैन, ठीक है, नकुल जैन पेटीएम के बने हैं, और इंद्रमीत गिल जो है ये वर्ल्ड बैंक के कुछ एडवाइज़र वगैरह बने हैं। तो इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है नलिन नेगी। इसका पार्ट सी आंसर है Nalin Negi. Okay, and, uh, next question is, next question देखते हैं। By which year the government has set a target of increasing natural gas in the primary energy mix by 15%? ये भी एक टारगेट सेट किया गया है, गवर्नमेंट ने टारगेट सेट किया है कि, अ, नेचुरल गैस का जो इस्तेमाल है उसको 15% और इंक्रीज़ किया जाएगा। तो वो कौन से ईयर तक किया गया है? इसका आंसर जो है वो है 2030, 2030 तक जो है इसका क्या कर दिया जाएगा, 15% तक इसको इंक्रीज किया जाएगा, किसको, नेचुरल गैस को। एक टारगेट सेट किया गया है। Next question, which state astronomical observatory has been included in the UNESCO list of important endangered heritage observatories? तो इनमें से कौन सी जो एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जर्वेटरी है उसको यूनेस्को ने अपने बीच में डाल दिया है, जो कि विलुप्त हो चुकी थी और उसको उसमें अभी इनलिस्ट कर दिया गया है। एक एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जर्वेटरी है जो पहले क्या थी, एक यूनिवर्सिटी के अंडर ये यूनिवर्सिटी के बीच में ये एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जर्वेटरी थी जो कि विलुप्त हो रही थी और अब ये यूनेस्को में एनलिस्ट हो चुकी है। और वो कौन सी है, ये है, इसका आंसर है बी, इसका आंसर है पार्ट बी, बिहार। बिहार इसका आंसर है। बिहार में ये जो एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जर्वेटरी थी एक यूनिवर्सिटी के अंदर भी, ठीक है, तो उसको अब किस में एनलिस्ट कर दिया गया, यूनेस्को में। Next question is Danuri is the moon mission of which one of the following country? हाँ जी, मून मिशन जो है वो अभी एक और स्टार्ट किया गया, किसी कंट्री ने किया है, तो उसका आंसर क्या है, उसका आंसर है साउथ कोरिया। पार्ट सी इसका आंसर है। साउथ कोरिया ने दनूरी मिशन जो है, दनूरी मून मिशन स्टार्ट किया है। इसने ही पहले एक नूरी सैटेलाइट भी भेजी है, साउथ कोरिया ने ही भेजी है, और अभी इन्होंने जो मून मिशन पे जो सैटेलाइट भेजी है वो है, उसका नाम है दनूरी, ये साउथ कोरिया ने भेजी है। Next question is world's largest floating solar plant will be constructed in which district of the Madhya Pradesh? अच्छा, मध्य प्रदेश के किस डिस्ट्रिक्ट में जो सबसे बड़ा, पूरे वर्ल्ड का सबसे बड़ा फ्लोटिंग सोलर प्लांट लगाया गया है, कंस्ट्रक्ट किया गया है, तो वो कौन सी डिस्ट्रिक्ट है? ये क्वेश्चन आ सकता है पेपर में। तो ये डिस्ट्रिक्ट है मध्य प्रदेश की खांडवा डिस्ट्रिक्ट। इसका आंसर है खांडवा डिस्ट्रिक्ट ऑफ मध्य प्रदेश, उसमें सबसे बड़ा फ्लोटिंग सोलर प्लांट कंस्ट्रक्ट किया गया है। Next question is recently launched mission Bhumiputra will provide easy public service to the people of state. एक नया मिशन जो है वो लॉन्च किया गया है, भूमि, मिशन भूमिपुत्र, और ये कौन सी स्टेट ने लॉन्च किया है? ये इसका आंसर है असम। पार्ट सी इसका आंसर है, असम ने इसको लॉन्च किया है, mission Bhumiputra. Next question, which state launched the Chief Minister Equal Education Relief Assistance and Grant Chirag scheme? हाँ, ये बहुत विवादों में रहा है, ये CURRENT AFFAIRS में ये क्वेश्चन आ सकता है क्योंकि ये बहुत प्रॉब्लम रही उस स्टेट में।
एक स्टेट ने क्या किया था, उन्होंने बोला था कि गवर्नमेंट स्कूल्स में अगर कोई बच्चे एडमिशन लेते हैं तो उनको पाँच सौ रुपये जो हैं वो फ़ी पे करनी पड़ेगी, लेकिन अगर वो प्राइवेट स्कूल में एडमिशन लेते हैं तो उनको ग्यारह सौ रुपया जो है वो गवर्नमेंट देगी। और ये जो स्कीम के ऊपर बहुत ज़्यादा विवाद हुआ था, ये किस स्टेट ने ये स्कीम दी है? ये पहले भी एक एक स्कीम आई है, चिराग स्कीम, ये किसी और स्टेट में भी है, लेकिन जो यहाँ पे है chief minister equal education relief assistant and grant scheme, ये जो है ये है इसका पार्ट सी आंसर है हरियाणा। ठीक है, इसका हरियाणा इसका आंसर है और वहाँ पे ये प्रॉब्लम हुई थी और अभी उसको इस स्टेप जो है वो ठीक किया गया है। Next question, in which state Shrimad Rajchandra mission project launched by prime minister Modi? ठीक है, श्रीमद राजचंद्र मिशन जो है वो प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने एक स्टार्ट किया है, तो वो कौन सी स्टेट है, कौन सी स्टेट में उन्होंने ये स्टार्ट किया है, तो वो है, उसका आंसर है डी पार्ट गुजरात। ठीक है, गुजरात इसका आंसर है। गुजरात में कौन सा Shrimad Rajchandra mission project launch किया गया है by prime minister Narendra Modi. Next question is, who among the following has authored a book titled Dangerous Earth? एक जो बुक है वो लिखी गई है, उसके ऑथर कौन है, उनका नाम है एलन प्रेगर। ये इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है बट मैं आपको बता देती हूँ, ये अभी CRENT AFFAIRS में आया था, आया है अगस्त की, तो इसलिए मैं इसको डिस्कस कर रही हूँ। एलन प्रेगर है उनका नाम, जिन्होंने बुक लिखी है द डेंजरस अर्थ, क्योंकि एट प्रेजेंट अर्थ की बहुत बुरी कंडीशन हो चुकी है, पॉल्यूशन इतना ज़्यादा हो चुका है। आप सबको पता है कि दिल्ली में तो सांस लेने की भी प्रॉब्लम हो रही है अब, और हमारी जो अर्थ है वो कहीं ना कहीं बहुत डेंजरस हो चुकी है। कोविड आया, कितनी सारी बीमारियाँ और और आए जा रही हैं, तो इसी को मद्देनज़र रखते हुए एक बुक लिखी गई है डेंजरस अर्थ, और किसने लिखी है? एलन प्रेगर ने। Next question, who has appointed as the director in prime minister's office? अच्छा, पीएमओ ऑफिस जो है उसमें इस बार के जो डायरेक्टर हैं वो कौन बनी है, कौन बने हैं वहाँ के डायरेक्टर? तो जो उसके डायरेक्टर बनी है वो है श्वेता सिंह। इसका पार्ट ए आंसर है। डायरेक्टर कौन बनी है? श्वेता सिंह, पार्ट ए इसका आंसर है। Okay, and next question is, which state which state's first ever student satellite will be launched by Marwari University partnered with ISRO and ITCA? ठीक है, तो क्या हुआ है, स्टूडेंट्स ने एक सैटेलाइट लॉन्च की है, जो फर्स्ट एवर सैटेलाइट जो स्टूडेंट्स के द्वारा लॉन्च की गई है। और ये जो लॉन्च हुई है मारवाड़ी यूनिवर्सिटी के अंडर हुई है। पहले तो आपको यहीं से पता होना चाहिए मारवाड़ी यूनिवर्सिटी है तो मारवाड़ी लोग कहाँ रहते हैं, ज़्यादा ज़्यादा वो कहाँ रहते हैं, गुजरात में मिलते हैं आपको मारवाड़ी, तो मारवाड़ी यूनिवर्सिटी भी गुजरात में है। और ये जो सैटेलाइट, अ, लॉन्च हुई partnered with ISRO and ITCA, इस तरह से भी क्वेश्चन आ सकता है कि किस किस के बीच में पार्टनरशिप हुई है, किसके साथ पार्टनर हुए हैं, तो इसरो एंड ITCA के बीच में पार्टनरशिप के थ्रू एक first ever student satellite launch की गई है मारवाड़ी यूनिवर्सिटी के अंडर। और इसका आंसर है पार्ट बी, क्योंकि गुजरात में ही ज़्यादातर मारवाड़ी आपको मिलते हैं और इसका आंसर भी गुजरात है। पार्ट बी इसका आंसर है गुजरात। Which state has become the best state in utilization of agri infra funds? अच्छा, तो ये क्वेश्चन आ भी सकता है कि एग्री इंफ्रा फंड्स को सबसे बेस्ट यूटिलाइज किसने किया है, इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह को किसने बेस्ट यूटिलाइज किया है, वो है स्टेट हमारी B part Andhra Pradesh. Agri infra funds को बेस्ट यूटिलाइज करने वाली स्टेट है आंध्र प्रदेश। बी पार्ट इसका आंसर है। Next question, who has been appointed as the Central Vigilance Commissioner? अच्छा, सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर कौन अपॉइंट की गए, किए गए हैं इस बार, तो वो कौन है, वो है Suresh N Patel. Part A इसका आंसर है सुरेश एन पटेल। ठीक है, पहले जो थे वो कौन थे, संजय कोठारी थे, जो अब चेंज हो चुके हैं, अब कौन बने हैं, Suresh N Patel, Central Vigilance Commissioner. Who among the following has authored a book titled Dangerous Earth? ये क्वेश्चन दोबारा रिपीट हुआ है, मैं इसका आपको आंसर बता चुकी हूँ। इसका आंसर क्या है, इसका आंसर पार्ट सी है, एलन प्रेगर। रिपीट हुआ है ये क्वेश्चन, आंसर सी इसका है, Alan Prager. Next question, which city has become the first city to publish the Environmental Insights Explorer EIE data from Google? हाँ जी, तो कौन सी जो फर्स्ट सिटी है जिसने अपना सारा का सारा जो डेटा है वो गूगल पे डाल दिया है, इन्वायरमेंट के रिलेटेड जो भी डेटा है, चाहे अच्छा है बुरा, किसी भी तरीके का जो डेटा है वो सारा का सारा किसके ऊपर है, गूगल के ऊपर है। कौन सी सिटी है वो है, इसका आंसर है ए पार्ट, औरंगाबाद। औरंगाबाद ने अपना सारा इन्वायरमेंटल डेटा गूगल पे डाला हुआ है, ई आई ई, इसको बोला जाता है इन्वायरमेंटल इनसाइट्स एक्सप्लोरर। ठीक है।
Next question, who among has appointed World Bank's new country director for India? World Bank's new new country director for India, जो वर्ल्ड बैंक का नया डायरेक्टर है इंडिया के लिए, कंट्री डायरेक्टर है, वो कौन इस बार बने हैं? तो उस, इसका आंसर है पार्ट ए, अगस्त तानोकोमे। इसको आप किसी भी तरीके से प्रोनाउंस कर सकते हो, अगस्त तानोकोमे इनका नाम है, जो कि क्या बने हैं World Bank's new country director for India. Next question, which following has defeated Germany in UEFA Women's Euro 2022? ये एक मैच होता है वुमेन्स का फुटबॉल के रिलेटेड, तो कौन सी कम, कौन सी कंट्री है जिसने जर्मनी को डिफीट किया है इसमें यूईएफए में, तो वो कौन सी कौन सी कंट्री है? इंग्लैंड। इसका आंसर है पार्ट ए, इंग्लैंड। इंग्लैंड जो है उसने डिफीट किया है किसको? जर्मनी को डिफीट किया है। किसमें? UEFA women's Euro 2022 football के रिलेटेड है ये cup. Who has surpassed China's Yang Huiyan to become in Asia's richest women? हाँ जी, तो पहले आप मुझे ये इसमें दो क्वेश्चन बन सकते हैं कि पहले कौन थी? पहले जो चाइना की यांग हुएन थी, जो एशिया की सबसे रिचेस्ट वुमेन थी, जो अब की पीछे रह चुकी हैं, इसको सरपास कर दिया गया है। किसने किया है? पार्ट ए, सावित्री जिंदल। पहले कौन थी? चाइना की यांग हुएन, जिसको अब सरपास किया है सावित्री जिंदल ने। हमारे इंडिया की जो जिंदल हमारे यहाँ पे वो है ना, उन्होंने सावित्री जिंदल, इंडिया की सावित्री जिंदल ने इनको अब पीछे हटा दिया। सबसे एशिया की रिचेस्ट वुमेन बन गई हैं Savitri Jindal. And next question, central government has created special task force under whom leadership to keep track of monkey pox cases. तो किसको आ, किसको लीडरशिप दी गई है, किसके लीडरशिप के अंडर एक स्पेशल टास्क फोर्स बनाई गई है? ये फोर्स जो है ये किसके ट्रैक करेगी? मंकी पॉक्स केसेस जो हुए थे, जो सबसे पहले स्टार्ट हुए थे, ये सबसे पहले जो इसका केस स्टार्ट हुआ है वो आपको इंग्लैंड में मिलता है। मंकी पॉक्स का केस जो फर्स्ट केस आया था वो पहले इंग्लैंड से शुरू हुआ था, उसके बाद ये केसेस जो हैं वो आगे बढ़े हैं और इंडिया में भी ये केरला में फर्स्ट केस इसका मिला गया है और इसके लिए एक स्पेशल टास्क फोर्स बनाई गई है। और ये टास्क फोर्स क्या ट्रैक करेगी मंकी पॉक्स केसेस को? इन मंकी पॉक्स का नाम चेंज कर दिया गया, लेकिन ये उनको ट्रैक करेगी, उसका नाम है वी के पॉल, जिनके अंडर ये लीडरशिप दी गई है, जिनको इसकी लीडरशिप दी गई है वो है V K Paul. Next question, which Formula One racing driver has won the Hungarian F one Grand Prix? तो वन रेसिंग ड्राइवर जो हैं जिन्होंने इस बार का ये जीता है, Hungarian F one Grand Prix जीता है, वो हैं मैक्स वर्स्टेपन। ये इन्होंने ऑलमोस्ट सारे ही जीते हुए हैं, ये नीदरलैंड के हैं और ये ही ज़्यादातर ये सारी चीज़ें जीतते हैं। Next question is.
Which state government has launched Mahtari Nyay Rath for women's rights awareness? Women right awareness के लिए एक योजना स्टार्ट की गई है, एक स्टेट गवर्नमेंट ने ये योजना दी गई, दी है। तो वो कौन सी स्टेट है जिसने ये योजना दी है, जो कि किसके लिए है? वुमेन राइट्स अवेयरनेस के लिए एक योजना, उसका नाम है महतारी न्याय रथ योजना। ये क्वेश्चन इनडायरेक्टली भी आ सकता है कि कौन, ये वाली स्टेट ने ये वाली योजना जो दी है वो किसके लिए दी गई है, तो वो किसके लिए है? वुमेन्स राइट अवेयरनेस के लिए महतारी न्याय रथ योजना। और ये स्टेट जो देने वाली है उसका नाम है पार्ट डी, इसका आंसर है छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ स्टेट ने ये योजना स्टार्ट की है। इनडायरेक्टली भी क्वेश्चन आ सकते हैं, ज़रूरी नहीं होता कि डायरेक्टली ही आए, तो आप इनको ध्यान से पढ़ें। What is the name of India's first teaching robot introduced by Indus International School? तो एक टीचिंग रोबोट बनाया गया है इंडस इंटरनेशनल स्कूल के द्वारा, जो कि पढ़ाएगा, ठीक है, टीचिंग करेगा। और ये जो रोबोट है इसका क्या नाम है? इसका नाम है ईगल रोबोट। ईगल रोबोट नाम याद रखना है, ईगल रोबोट, जो कि फर्स्ट टीचिंग रोबोट है। किसने बनाया है? इंडस इंटरनेशनल स्कूल ने बनाया है। Next question is, recently which state's Dholera city will become the national hub of semiconductor industry? हाँ जी, सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री इस बार जो है वो लॉन्च हुई है, और किस स्टेट में हुई है और किस सिटी में हुई है ये मैं आपको बता दूँ। जो इसकी स्टेट है वो स्टेट है इसकी गुजरात, और ये जो धोलेरा सिटी है ये कहाँ पे वो है, ये है गुजरात में ही है इसकी स्टेट। मैंने आपको बता दिया गुजरात स्टेट में हुई है, पूरा नेशनल हब बनाया गया है सेमी कंडक्ट सेमीकंडक्टर इंडस्ट्रीज़ के लिए। तो फर्स्ट सिटी कौन है? धोलेरा सिटी, और कहाँ पे है ये सिटी? ये है गुजरात में। Next question, who has who has named as new High Commissioner of India to Bangladesh? अच्छा, तो ये क्वेश्चन जो है कि कौन है जो हमारे हाई कमिश्नर बने हैं इंडिया के बांग्लादेश के लिए, ऑफ इंडिया टू बांग्लादेश, तो वो है प्रणय कुमार वर्मा, इसका आंसर है। ये भी बनने वाले हैं, बन गए हैं, इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है पर इसका आंसर आप याद कर लें। ये हमारे high commissioner of India to Bangladesh. JKSSB में ये क्वेश्चन शायद ही पूछा जाए, लेकिन आप देख लें। Which countries Leicester cricket ground has named after Sunil Gavaskar? Sunil Gavaskar जो हैं वो इंडिया के क्रिकेटर हैं, इंडिया के प्लेयर हैं, तो इनके नाम के ऊपर किसी और देश ने, किसी और कंट्री ने अपना जो पहला नाम था क्रिकेट का, क्रिकेट ग्राउंड का, उसका नाम चेंज किया है। वो किसके नाम पे रख दिया है? सुनील गावस्कर के नाम पे रखा हुआ है। तो वो कौन सी कंट्री है? इसका आंसर है पार्ट ए इंग्लैंड, इसका आंसर है। लेसेस्टर क्रिकेट ग्राउंड था, उसका नाम अब सुनील गावस्कर के नाम पे रखा गया है।
नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है who is the youngest player of Indian contingent in Commonwealth Games 2022। और इस बार जो यंगेस्ट प्लेयर जो थी वो कौन है जिन्होंने, अ, कॉमनवेल्थ 2022 में पार्ट लिया है?
अनाहत सिंह 2022 में कॉमनवेल्थ गेम्स में इन्होंने पार्ट लिया और ये यंगेस्ट प्लेयर है, 14 साल इनकी उम्र है।
Next question is largest pink diamond in 300 years Lulo Rose found in which of the following country? तो कौन सी कंट्री है जिसमें सबसे बड़ा पिंक डायमंड जो है वो मिला गया है? तीन हज़ार तीन सौ साल के बाद में ये मिला है ये पिंक डायमंड और इसका नाम है लूलो रोज़। और ये कौन सी कंट्री में मिला है? तो पार्ट बी इसका आंसर है अंगोला कंट्री में ये मिला है पिंक डायमंड 300 साल के बाद, और इसका नाम है Lulo Rose. Next question, who has become the first athlete from India to win a medal Commonwealth Games 2022? तो हमारी इंडिया का जब इस बार कॉमनवेल्थ गेम्स हो रहा तो सबसे पहला मेडल जो है वो किसने जीता है कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में? क्योंकि इस बार इंडिया ने बहुत ज़्यादा मेडल्स जीते हैं, टोटल 61 मेडल्स जो है वो जीते हैं इंडिया ने और फोर्थ प्लेस रहा है हमारा पूरे वर्ल्ड में। ठीक है, तो इसमें इसका जो आंसर है, जिसने फर्स्ट मेडल जीता है, जिसने शुरुआत की है, वो है संकेत सारगर। संकेत सारगर ने फर्स्ट मेडल जीता था और उसके बाद हमने 61 मेडल जीते हैं, 60 मेडल और जीते हैं। Okay, next question is Prime Minister Narendra Modi has launched India's first international bullion exchange in which city? किस सिटी में इन, अ, जो हमारे नरेंद्र मोदी जी हैं जिन्होंने क्या किया है, लॉन्च किया है बुलियन एक्सचेंज, तो कौन सी सिटी है? इसका आंसर अगर किसी को पता है तो वो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दें, तो मैं इसका आंसर तो बताऊंगी ही। इससे क्या होता है, इससे आपका भी पता चल जाता है कि आप कितने एक्टिव हैं पढ़ने में। मैंने तो आपको बताना ही आंसर, लेकिन अगर आपको आता है तो आप अपना नॉलेज भी चेक कर लीजिए। और इसका आंसर जो है वो पार्ट सी है, गांधीनगर। गांधीनगर गुजरात। मैंने आपको बोला कि इस बार गुजरात में बहुत कुछ हुआ है अगस्त में, तो ये है गांधीनगर, इसका आंसर है गांधीनगर गुजरात, क्योंकि यहाँ पे इलेक्शंस होने वाले हैं तो इसलिए वहाँ पे भी बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें हो रही हैं। Which state has become the first state in the country to have a dedicated semiconductor policy? तो ये मैंने आपको पहले भी बताया कि सेमीकंडक्टर के बारे में कौन सी स्टेट, अ, सिटी थी, वो धौलरा सिटी थी, तो वो कहाँ पे है, गुजरात में है, तो ये भी उसी के रिलेटेड क्वेश्चन है, गुजरात। इसका आंसर है part C, which state in the country to have a dedicated semiconductor policy.
इसका आंसर है पार्ट सी, गुजरात। ये जो चिप्स हैं, ये चिप सेमीकंडक्टर चिप जो पहले ताइवान से इंपोर्ट होती थी, लेकिन अब यहाँ पे इसका सेंटर एक नेशनल हब बना दिया गया है। Which country has delivered two M H sixty R multipurpose helicopter to the Indian Navy? हाँ जी, तो हमारी इंडियन नेवी जो है वो M H sixty R multipurpose helicopter import कर रही है। कौन सी कंट्री से कर रही है? इसका आंसर है पार्ट सी, इसका आंसर है अमेरिका से हम इंपोर्ट कर रहे हैं। ये जो एम एच सिक्सटी आर है ये world most advanced maritime helicopter है, ठीक है, और ये हम कहाँ से इंपोर्ट कर रहे हैं? अमेरिका से। Next question, who has been appointed as the next Delhi police commissioner? ये क्वेश्चन शायद ही आए, ये नहीं आ सकता क्वेश्चन, लेकिन इसका आंसर आप देख लो क्योंकि ये अगस्त के CURRENT AFFAIRS में फॉल हो रहा है, तो इसको आंसर मैं बता देती हूँ कि दिल्ली पुलिस कमिश्नर कौन जो है वो अपॉइंट किए गए हैं। र-, इसका आंसर है बी पार्ट, संजय अरोड़ा, ठीक है। Who has been appointed as the next Delhi police commissioner, वो है संजय अरोड़ा, पार्ट बी इसका आंसर है। सो, यहीं पे हमारे एमसीक्यूज ख़त्म होते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही काफ़ी है। ये 50 एमसीक्यूज जो हैं वो मैंने अगस्त के आपको दिए हैं, और इसी तरीके बाकी जो सितंबर अक्टूबर के भी CURRENT AFFAIRS जो हैं वो मैं एमसीक्यूज़ में लाऊंगी। आप, अ, जो है वो सारा सिलेबस पढ़ें, आपको सारा कुछ यूट्यूब भी में मिल जाएगा। अगर आप ऐप में पढ़ना चाहो तो आपको इससे, अ, जो इसके पीडीएफ्स हैं वो आपको ऐप में मिल जाएंगे। ऐप का लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, मैंने आपको बताया, वहाँ से जाके पूरा सिलेबस पढ़ें क्योंकि पेपर आने वाला है। अगर आप अभी से तैयारी कर लें तो बहुत अच्छा होगा। एमसीक्यूज़ आपको वहाँ पे प्रोवाइड हो जाएंगे। बाकी इन, अ, जो ONE SHOT MCQs हैं वो भी आपको सर प्रोवाइड करेंगे, आप अच्छे से पढ़ें। जिस, जिन क्वेश्चंस का आपको मैंने, अ, कमेंट बॉक्स में बोला था आंसर देने के लिए वो आप लिख दें, इससे आपका भी नॉलेज चेक होगा और अच्छा हो जाएगा। तो चलिए फिर मिलती हूँ किसी और टॉपिक के साथ, दोबारा आऊँगी कोई और एमसीक्यूज़ लेके नेक्स्ट मंथ के। And thank you so much and bye.